अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी नमस्कार बॉलिवूड एक्टर आमिर खान की फिल्म लाल सिंग चढधा का बुरा हाल हो चुका है फिल्म ने रिलीस के बारा दिन बाद भी सिर्फ 56 करोड के आसपास की कमाई की है जबकि इसे बनाने में 180 करोड लगे थे उमीद थी कि फिल्म 300 करोड से ज्यादा का बिजनिस कर जाएगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ सबसे बड़ा जटका आमिर को उस वक लगा जब उनकी फिल्म की नेटफ्लिक्स के साथ डील कैंसल हो गई ये डील लगभग 160 करोड में होनी थी लेकिन कमपनी ने वो डील खत्म कर दी अब ऐसा लग रहा है कि आमिर हर तरफ से फस गई है करियर के पीक पर खड़े आमिर का सबसे बड़ा ड्रीम प्रॉजेक्ट पुरी तरह से फिट गया प्रॉफिट तो क्या होता लागत तक नहीं निकल पाई विरोध हो रहा है वो अला उधर डिस्टिब्यूटर्स ने मुआवजा मांग लिया है इस इस्तिती में फसे आमिर खान का खूब मजाख उड रहा है इसी बीच सोशल मीडिया पर एक ऐसा मीम वाइरल हो रहा है जिसमें दिली के मुखे मंतरी अर्विन केजरिवाल भी आमिर खान का मजाख उडाते हुए नजर आ रही है हाला कि ये सिर्फ एक मीम है असल में केजरिवाल ने आमिर का मजाख नहीं उडाया वाइरल हो रहे मीम में आमिर खान कहते दिख रहे हैं मेरी फिल्म के OTT राइट्स कोई नहीं ले रहा इस पर अर्विन केजरिवाल कहते है यूट्यूब पर डाल दो केज रिवाल के इस बयान की वजह से उनकी खुब आलोचना भी हुई थी वो बयान आपको आगे सुनवाएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दे केज रिवाल और आमिर पर बने इस मीन को किसी और ने नहीं बलकि क्यार के ने साज़ा किया है उन्होंने इसके साथ लिखा This is the reply of अर्विन केजरिवाल टू आमिर खार कियार के द्वारा शेर किये गए इस post पर सोशल मीडिया यूजर्स भी जम कर मजे ले रहे हैं चलिए अब सुनवाते हैं आपको केजरिवाल की तरफ से सदन में जो बयान दिया गया था बेरहाल आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंच करके अपनी राए हमें ज़रू है उसने का आज मैं पार्क के अंदर इसकी फ्री स्क्रीनिंग करूंगा तुरंत विवेक अगनी होतरी का ट्वीट आया खटर साब के खटर साब देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पर कोई कुछ लोग करोड़ों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया आंखे खोलो क्या कर रहे हो तुम लोग वो करोलो कमा गया कश्मीरी पंडितों के नम पर करोलो कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रह गए क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखे खोलो तुम लोग